Hello friends, shivangi's kitchen New में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ bhaturekirecipe. देखिए आप कैसे फूले फूले बैलून जैसे हमारे भटूरे बन रहे हैं और सारे भटूरे ऐसे ही फूलेंगे और बिना दही के, हम इसमें दही भी ऐड नहीं करेंगे और ना ही हमें सात आठ घंटे आटा गूंद के रखना है। तो कम टाइम में और आसानी से हम भटूरे बनाएंगे। और कैसे, किस तरीके से, कौन सी टिप्स, कौन सी ट्रिक्स होती हैं जिससे कि हमारे सारे भटूरे फूलेंगे ऐसे ही। तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो वॉच करना है और मैं बताऊंगी किस तरीके से आपके सारे ये भटूरे ऐसे ही बैलून की तरह फूलेंगे। और घर में आप जब चाहें तब, जब इतने आसानी से बनेंगे तो फिर आप जब मर्ज़ी तब घर पे बना सकते हैं। कोई फेस्टिवल हो, बच्चों का बर्थडे हो, कोई special गेस्ट आ रहा हो तो आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ले लिया है एक लोटा गुनगुना पानी, क्योंकि आजकल थोड़ा ठंड का मौसम है तो गुनगुना पानी ही लेंगे हम, और गर्मी में ठंडा पानी यूज़ कर सकते। बहुत गर्म पानी नहीं लेना है, गुनगुना मतलब जिसमें हमारी उंगली आप मतलब आसानी से उस पानी को सह सके। तो फिर हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चम्मच पूरी नहीं, थोड़ा कम, और थोड़ा सा ये नमक स्वाद के अनुसार, चुटकी भर, बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालना है। और एक चम्मच ये यहाँ पे चीनी डाल दी है। इन सारी चीज़ों को हम थोड़ा मिला लेंगे और दो चार मिनट इसको रखने के बाद, अच्छे से मिलाने के बाद फिर हम इसमें डाल देंगे अपना मैदा। तो मैदा मैंने यहाँ पे लिया है, ये चार सौ ग्राम, साढ़े चार सौ ग्राम के आसपास होगा, क्योंकि एक जो आधा किलो का पैकेट होता है वो पूरा लिया। थोड़ा सा मतलब बेलने के लिए जो हम भटूरे बनाएंगे तो उसके लिए थोड़ा सा मैंने मैदा बचाया, बाकी डाल दिया है। तो साढ़े चार सौ ग्राम के आसपास मैंने ये मैदा डाल दिया है और इसको इस तरीके से हम मिला लेंगे ये गुनगुने पानी में। और आप चाहें तो इसको मतलब पहले आटे में जैसे हम आटा गूंदते हैं धीरे धीरे करके भी पानी डाल सकते हैं। तो मैंने पहले ही पानी में सारा डाल दिया। तो इस तरीके से हम इसको बनाएंगे। और ये देखिए बर्तन यहाँ पे थोड़ा खुला नहीं हुआ, छोटा हो गया है गूंदने के लिए। तो धीरे धीरे करके हम इसको गूंद लेंगे और आसानी से भटूरे बन जाते हैं। अब मैंने इसको दूसरे बर्तन में रख के यहाँ पे दो ढाई घंटे के लिए रखा था, ढाई घंटा। और उसके बाद अब हम इसकी लोइयाँ तोड़ देंगे जो हमें भटूरे बनाने हैं। तो इस तरीके से हम सारे लोइयाँ पहले तोड़ के रख लेते हैं और उसके बाद ही हम भटूरे बनाना शुरू करेंगे। लोइयाँ बना के भी हम इनको फिर दस मिनट के लिए रेस्ट पे रख लेते हैं और इससे वो थोड़ा और फूल जाएंगे।
तो ये प्रोसेस होता है इसमें। और यहाँ पे देखिए आप जैसे देख सकते हैं कि एक एक करके मैंने सारा जो जितना भी मतलब मैदा था उसकी लोइयाँ बना ली हैं, कुछ भी बचाया नहीं है। तो इसको इस तरीके से बना लेते हैं और जिस साइज़ के आपको भटूरे बनाने हैं उस साइज़ के आप लोइयाँ लीजिए। तो ये देखिए अब हम इसके ऊपर से लगा लेंगे थोड़ा सा हल्का हल्का रिफाइंड ऑयल, जिससे कि इनमें मॉइस्चर टाइप का बना रहे, सूखे नहीं मतलब हमारे पेड़े। तो इस तरीके से मैं हर पेड़े के ऊपर से ऐसे ये रिफाइंड ऑयल लगा रही हूँ और इसको फिर से हम 10 मिनट के लिए ढक लेंगे। ये देखो मैं इसको इनको ऐसे करके रख रही हूँ। और ये जो कपड़ा है ना, ये हल्का सा नमी है, इसमें गीला है, पानी नहीं टपक रहा है लेकिन नमी है। और 10 मिनट बाद फिर मैं इसको खोल लेती हूँ। और ये देखिए बस 500 ग्राम में से मैंने इतना मैदा बचाया था जो कटोरी में दिख रहा है आपको। अब हम बना लेंगे भटूरे। तो बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और ज़्यादा टाइम भी नहीं। बहुत सारे लोग बोलते हैं पूरी रात गूंद के रखना पड़ता है, ऐसा वैसा कुछ नहीं है। मैं तो ढाई घंटे में मैंने बना रही हूँ, मतलब ढाई घंटे पहले आटा गूंदा था तो अभी बना रही हूँ। और बहुत अच्छे, एक भी भटूरा ऐसा नहीं कि जो फूला नहीं है और न ही हमने इसमें दही डाली। बहुत सारे वीडियोस में या recipe में आपको देखने को मिलेगा कि लोग दही भी डालते हैं, लेकिन मैंने बिना दही के भी इनको बनाया है। तो ये देखिए पहला भटूरा हमारा बन गया है। अब हम इसको तेल में डाल देंगे और तेल हमारा अच्छे से गर्म होना चाहिए, तेल बहुत अच्छा गर्म होना चाहिए। और जैसे मीडियम फ्लेम है पहले, लेकिन जैसे ही हम भटूरा डालेंगे हम हाई फ्लेम कर देंगे। इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें भटूरे हाई फ्लेम पे ही पकाने हैं। इससे वो क्या होते हैं, एकदम से फूल जाते हैं हाई फ्लेम पे। और अगर मीडियम फ्लेम होगा तो भटूरा दब जाएगा नीचे, एक बार दब गया तो फिर वो फूलता नहीं है। तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें। अगर पहले से मीडियम फ्लेम पे रखा है आपने गैस, मतलब तेल बहुत जलाना नहीं है तेल को, तेल अच्छा गर्म हो उसको मीडियम फ्लेम पे रखें, लेकिन जैसे आप भटूरा डालते हैं बिल्कुल हाई फ्लेम कीजिए। तो इससे हमारे भटूरे अच्छे से फूल जाते हैं। और ये आप देख रहे होंगे एक एक करके मैं अलग अलग भटूरे दिखा रही हूँ, ये नहीं कि एक ही भटूरा आपको बार बार दिखा रही हूँ, सारे अलग अलग हैं ये। आप इनका साइज़ भी देख सकते हैं, किसी का बड़ा है किसी का छोटा है, क्योंकि हर टाइप के अगर आपको छोटे भी बनाने हैं क्यों तो वो भी आपके ऐसे ही फूलेंगे जैसे कि बड़ा बैलून। ये इतना फूल गया है कि ये पलट भी नहीं रहा, इतना हल्का हो गया, जैसे बैलून होता है ना दूसरी साइड नहीं पलटता है, तो इतने हल्के और ऐसे गुब्बारे जैसे बिल्कुल फूले हुए भटूरे बन गए हैं। और ये देख सकते हैं आप, बड़ी मुश्किल से मैंने इसको दूसरी साइड पलटाया। तो यहाँ पे टाइम लगता है, स्पीड वीडियो की फास्ट है इसलिए आपको लग रहा होगा कि तेल में डालते ही निकाल रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, अच्छे से पकाना है। यहाँ पे तो मैंने स्पीड वीडियो की फास्ट रखी है, लेकिन एक मिनट के आसपास लग जाता है एक भटूरा पकाने में, क्योंकि कच्चा भटूरा नहीं निकालना है। और इस तरीके से फूले फूले बैलून जैसे हमारे सारे भटूरे बन रहे हैं। तो I hope आपको भी अच्छे लग रहे होंगे। और बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं चाहिए होते हैं कि दही भी लाओ, बेकिंग पाउडर भी लाओ और सोडा ये वगैरह सब कुछ नहीं चाहिए होता। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर है तो आप उससे भी बना सकते हैं। और यीस्ट वाली आपको बनानी है तो वो भी वीडियो मेरे पास मेरे चैनल पे है, तो मैं उसका भी लिंक आपको दूँगी। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। और ये देखिए बिल्कुल गुब्बारे की तरह हमारे भटूरे बन के तैयार हो गए हैं। आप अब इनको सर्व कीजिए। आप संडे के दिन बना सकते हैं, कोई गेस्ट आए तब बना सकते हैं, जब आपका मन खाने का करे तब बना सकते हैं, कोई फेस्टिवल हो, बच्चों का बर्थडे वगैरह हो तो आप उस ओकेज़न पे बना सकते हैं। और ये प्लेट इस इतने मतलब दो भटूरे और इतनी छोटी कटोरी पे इतने छोले हमें यहाँ पे तीस रुपये प्लेट मिलती है, तो हम आसानी से घर में अच्छे से भटूरे बना सकते हैं, मतलब कम दाम में। और ये देखिए फूले फूले भटूरे बन के तैयार हो गए हैं। I hope आपको भी ये recipe पसंद आई होगी। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल पे उसको सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करें। तो इसी तरीके की सिंपल और आसान सी कम खर्चे वाली, कम मेहनत वाली recipe आपको मेरे चैनल पर देखने को मिलेंगी, जिनमें कि ना बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं और नॉर्मली जिस तरीके का हम घर पे खाना खाते हैं उस तरीके के वीडियोस भी हैं, जिनको मतलब जो पहली बार कुकिंग कर रहे हैं और सिंपल सादा खाना बनाना होता है, उस तरीके की वीडियो भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगी। तो इसके लिए आप हमसे जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करें। तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.